मारूती का अनप्राशन संसकार आरंब होता है जहां मारूती को देव गुरु ब्रिहस्पती स्वयम मारूती के मुख में भोजन का पहला कोर रखते हैं किन्तु मारूती देखते ही देखते भंडार का सारा भोजन खाकर समात कर देते हैं अंजना को चिन्तित देख मारूती मा से खुशुदा त्रिप्थ होने की बात करते हैं अब आगे क्या करूँ मैं मेरी शुदा तो शांती नहीं हो रही है कुछ तो खाना होगा पर क्या खाऊं रहसोई में जाकर देखता हूँ वहाँ अवश्य कुछ मिल जाएगा कहा ढूंदू यहाँ देखो यहाँ भी कुछ नहीं है इसमें भी कुछ नहीं है यह भी रिक्त है अरे यह सब तो रिक्त है अब मारूती क्या खाएगा इनमें कुछ तो होगा इसलिए उपर बान के रखे हुए है क्या करूं यहाँ तो कुछ भी नहीं है इसलिए देखो क्योंदू क्या क्या खाएगा क्या भी यहाँ जब मारूती अरे ये तो शक्रा है और ये तो कच्ची दाल है और ये कच्चे चावल अब मैं इन्हें कैसे पकाऊं कच्चे ही खा लेता हूँ शुदा ही तो शान करनी है अरे ये तो समाप्त हो गए अब मारूती क्या खाएगा नारायन नारायन प्रणाम देवर्शी आप और ये सेब आप ये सेब मारूती के लिए लाए है हाँ मारूती ये सारे सेब मैं तुम्हारे लिए ही लाया हूँ नारायन नारायन लो देवर्शी देवर्शी, ये सेब तो बड़े रसीले और स्वादेश्ट थे. मारूती को और चाहिए. किन्तु मेरे पास जितने सेब थे, मैंने आपको दे दिये. अब और फन नहीं है मेरे पास. किन्तु मारूती की भूग तो अभी थक शांथ हुई ही नहीं है. और इसी कारण मा बहुत दुखी है. मा का दुख तूर करने के लिए मारूती को अपनी शुदा कुशांथ करना ही होगा. ये तो बड़ी ही विकट समस्या है. मेरे फल तो समाप्त हो चुके हैं. किन्तु मैं तुमें एक ऐसा फल दिखा सकता हूँ. जो विशाल तो है ही, तुमारी शुदा को भी शांथ कर देगा. किन्तु… किन्तु क्या देवर्शी? किन्तु वो फल तुमें स्वैम तोड़ना पड़ेगा. उसे स्वैम प्रियास करके पाना पड़ेगा. प्रियास करना पड़ेगा. करोगे? अवश्य शीग्र दिखाए देवर्शी, मारूती अवश्य प्रियास करेगा. आओ, मैं दिखाता हूँ. वो देख रहे हो ना, वो महा फल, आकाश फल. अच्छा ये है आकाश फल, कितना बड़ा है। दिखाए दिया ना? वो है आकाश फल. इस महा फल को खाने से तुमारा उदर भर जाएगा, और तुमारी शुदा भी शान्द हो जाएगी। सत्य कह रहे हैं आप? सत्य तो कह रहा हूँ. किन तू? पुना है ये किन्तू? और कितने किन्तू देवर्शी? किन्तू बहुत दूर है वो आकाश फल. शुन्ने की डाल पर लटका है, युग सहिस्त्र योजन दूर. तो क्या हुआ? यदि अटूट इच्छा, लगन और अदम्य साहस के साथ, किसी भी लक्षे को पाने के लिए बढ़ा जाए, तो वो लक्षे है, अवश्य ही प्राप्त हो जाता है. पर ध्यान रहे, उस तक पहुंचने के मार्ग में अनेक बाधाएं आएंगी, परन्तु तुम्हे एक आग्र होकर अपने लक्षे तक पहुंचना है, अपनी भूग मितानी है तो, चाहे कितनी भी दूर हो वो आकाश फल, अमनाओ के साथ आगे बढ़ो, जाकर खा लो आकाश फल, ये काथा महाबली हनुमत की, रुजिकर लीला राम भगत की, जै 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 रगुनंदल्य राम, जै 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 महाबली हनुमार, यासूर में जो एहंकार, दिवतर्प में हुआ वेकार, नारत जी हैं चन कल्यानी, गर्व भंग करने की ठानी, एक बान से दो दो लक्ष, कहा मारुति अब दूं क्या भक्ष, मित्रो, मारुति को अब तक खेलने के लिए आ जाना चाहिए था, हाँ, कल अनप्राशन में उसने कहा था, सभी प्राता यहीं मिलेंगे, कुछ भी कहो, किन्तु है, अद्बुधी है हमारा मित्र मारुति, किन्तु कल कितना खाया था, हाँ, मारुति, हाँ, मारुति, अरे मारुति, मारुति, अरे मारुति कहां जा रहे, कहां जा रहे हो मारुति, मैं आकाश फ़ल खाने जा रहा हूं, हम आकाश फ़ल पर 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 आकाश पर ये कौन सा फ़ल है ना जाने कहां चला गया पता नहीं पलक छपकते ही ओजल हो गया हम इश्वरी जाने वो किस फल की बात कर रहा था तरह बात कर दो गपकाश मतो हुआ पर not की बार पर चत्व है खो कि इब जाने वो को झाल झाल है। प्रणाम राज प्रुहजी कल्यान भवा राजन वैसे तो सूरे ग्रहन के समय में की जाने वाली पूजा, हवन और दान के विशे में आपको सब कुछ ग्यात है और महारानी जी भी धर्म कर्म के कारे से पूर्णतया परिचित हैं फिर भी मैं अपता पुरोही धर्म निभाते हुए ये आपको बताना चाहता हूँ आपका तुलादान होगा अर्थाथ आपके भार के समान भार का द्रव्य जनता में दान किया जाएगा तथा हर बार की भाती वस्त्रदान एवं गौदान भी करना होगा अब अश्य राजपुरोहिच जी ऐसा ही होगा एक राजा के लिए प्रजा सेवा भी प्रभु सेवा के समान भी होते हैं राजपुरोहिच जी हमने सारी व्यवस्ता कर दी है हम ये सब तो व्यवस्तित रूप से हो जाएगा किन तो मारूति का क्या करो, सो कर उठते ही उसे भोग लगेगी भोजन उसे दे नहीं सकती, अपनी भोग के समक्ष वो छोटा सा बालक सूर्य ग्रहन के बारे में क्या समझेगा आज तो वो जितना सोएगा उतना ही अच्छा है करता है